Hello everyone, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे। तो आज की वीडियो कंप्यूटर वर्जन 2.0 की आप कह सकते हो लास्ट अपडेटेड वीडियो है, क्योंकि इसके बाद की जो दो क्लासेस हैं वो बिल्कुल वही सेम है जो हमने पहले क्लासेस में डाली थी, क्योंकि वो टॉपिक्स ऐसे नहीं हैं जो एग्जाम्स में इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और उसमें कुछ भी चीज़ एड ऑन नहीं होनी है, तो वो बिल्कुल सेम है। तो अगर आपने पहली वाली क्लासेस देख रखी हैं तो you just need to revise the PDF, सिर्फ एक बार PDF revise कर लेना। बाकी आज की जो क्लास है वो अपडेटेड वर्जन की लास्ट क्लास होने वाली है। इसके साथ जो MCQs हैं, जो प्रैक्टिस सेशंस हैं, वो हम लोग अपलोड करते रहेंगे, अपडेट आपको देते रहेंगे, तो don't worry about that. तो आज का जो टॉपिक है जो हम कवर करने वाले हैं that is networking and cyber security. Networking कैसे जो है वो चलती है, यानी जो कंप्यूटर के नेटवर्क्स हैं, कंप्यूटर कैसे कैसे कनेक्टेड रहते हैं, और cyber security जिस जिस चीज़ के लिए हम लोग प्रोन हैं, वल्नरेबल हैं, वो चीज़ हम इसमें पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले networking की बात करूँ तो अलग अलग टाइप के नेटवर्क्स हम लोग पढ़ने वाले हैं। जैसे सबसे पहला नेटवर्क है इंट्रानेट। इंट्रा मतलब within a fix area, within a fix limit, तो intranet private network accessible only to an organisation staff. निजी नेटवर्क जो केवल एक संगठन के कर्मचारियों के लिए आप कह सकते हो सुलभ है। Multiple PCs are connected to each other but they are not available to the world outside. आप कह सकते हो एक कंपनी है, उसके सारे पीसीज जो हैं वो आपस में कनेक्टेड हैं, लेकिन वो बाहर के कंप्यूटर से बाहर के तरफ डेटा नहीं भेज सकते, तो वो इंट्रानेट है। In intranet own instant messengers can be used as similar to Yahoo Messenger, Gtalk over the internet. Intranet में खुद के मैसेंजर्स होते हैं बात करने के लिए, मतलब मैसेजेस भेजने के लिए। जैसे आपने देखा होगा टीम ऐप है, टीम जो कंपनी अलग तरीके का यूज करती है वो टीम, मतलब बहुत अलग अलग टाइप के मैसेंजर्स होते हैं मैसेजेस भेजने के लिए। नेक्स्ट है डेटा कम्युनिकेशन। डेटा कैसे कम्युनिकेट करता है, मतलब हम लोग अपने डेटा का कम्युनिकेशन कैसे कराते हैं। Exchange of data between two or more devices, दो या दो से अधिक उपकरणों के बीच डेटा का आदान प्रदान कैसे होता है। तो टोटल चार चीजों पर डिपेंड करता है। सबसे पहला है डिलीवरी। सिस्टम को डेटा को सही गंतव्य तक पहुंचाना चाहिए। मतलब क्या है कि सिस्टम जो है उसको ये पता होना चाहिए कि डेटा को पहुंचाना कहाँ है और वो अपनी एग्जैक्ट लोकेशन, एक करेक्ट लोकेशन पर वो उसको पहुंचाए। एक्यूरेसी, बिल्कुल एक्यूरेटली पहुंचाना चाहिए, मतलब बिल्कुल सटीक तरीके से पहुंचाना चाहिए। टाइमलीनेस, जितना टाइम में एक प्रिस्क्राइब टाइम दे रखा है कि इतने टाइम में डेटा पहुंच जाना चाहिए तो उतने टाइम में पहुंच जाना चाहिए। Next is jitter. Jitter का मतलब है कि कितना चेंज आया, मतलब एक्सपेक्टेड कितना था कि कब तक पहुंच जाना चाहिए था और कितनी देर में वो पहुंचा, तो जो डिले हुआ है उसको हम बोलते हैं जिटर।
नेक्स्ट है component used in data communication. जब हम डेटा को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक भेजते हैं तो बहुत सारे कंपोनेंट्स जो है वो यूज होते हैं। जैसे सबसे पहला है सेंडर और रिसीवर। सेंडर मतलब जो डेटा को भेजेगा, रिसीवर मतलब जो डेटा को रिसीव करेगा, जो मैसेज को रिसीव करेगा। ट्रांसमिशन मीडियम, किस मीडियम के थ्रू डेटा जाएगा। And next is message and protocol, data क्या है। और जैसे मैंने आपको बताया जब भी कोई चीज एक जगह से दूसरी जगह जाएगी तो प्रोटोकॉल्स फॉलो होते हैं, रूल्स फॉलो होते हैं। तो आप कौन सा प्रोटोकॉल आप यूज कर रहे हो, कौन सा प्रोटोकॉल आप, सेंडर ने किस प्रोटोकॉल से भेजा, रिसीवर किस प्रोटोकॉल से रिसीव कर रहा है। तो ये कंपोनेंट्स हैं डेटा कम्युनिकेशन के। Next topic is signals. Signals क्या होते हैं? देखिए, डेटा को जब हमें भेजना होता है तो पहली चीज तो यह है कि डेटा का मतलब इंफॉर्मेशन है, कुछ लिखा हुआ है, तो कुछ लिखा हुआ है ऐसे ही नहीं चला जाएगा, उसे चेंज करना पड़ेगा किसी ऐसे फॉर्म में जो आराम से ट्रांसपोर्ट हो जाए, ट्रांसमिट हो जाए। तो to be transmitted data must be transformed to electromagnetic signals. प्रेषित होने के लिए डेटा को विद्युत चुंबकीय संकेतों में परिवर्तित किया जाता है। डेटा can be analogue और डिजिटल। डेटा जो है वो एनालॉग भी हो सकता है और डिजिटल भी हो सकता है। Analogue data refers to information that is continuous. ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। एनालॉग डेटा का मतलब है जो चेंज होता रहता है, जिसमें वेरिएशन देखने को मिल सकती है। हमारी आवाज हो गई, एनालॉग क्लॉक हो गई, थर्मोमीटर हो गया जो दूसरा होता है मरकरी वाला, वो सब, ये सब क्या कहलाते हैं, एनालॉग डेटा या एनालॉग डिवाइसेस। डिजिटल डेटा जिसमें फिक्स वैल्यू आती है, that has discrete state, जैसे डिजिटल क्लॉक। डिजिटल क्लॉक में एग्जैक्ट वैल्यूज आपको लिखी हुई आएंगी। कंप्यूटर हो गया या फिर आपका जो डिजिटल थर्मोमीटर हो गया वो हो गया, ये सब डिजिटल डेटा होता है। नेक्स्ट है computer network. Computer network computer को परमिशन देता है कि अब भाई मेरा नेटवर्क है, मेरे साथ कनेक्शन में बहुत सारे लोग हैं, तो मुझे क्या परमिशन मिल गई कि जो भी इंफॉर्मेशन मेरे पास आएगी मैं सब तक पहुंचा सकती हूँ, मेरे पास ये एक्सेसिबिलिटी है। Same it goes with computer network also. It allows computers to exchange data, information and share resources. Computer को डेटा, सूचना का आदान प्रदान करने और संसाधनों को साझा करने की अनुमति देता है। कनेक्शन बिटवीन, अच्छा एक चीज और, अगर एक नेटवर्क में 5 कंप्यूटर कनेक्टेड हैं तो आप उनको कंप्यूटर तो बोल ही सकते हो, साथ में एक और वर्ड हम यूज करते हैं नोड, हम नोड भी यूज करते हैं। Connections between computer nodes are established using either cable media और वायरलेस मीडिया। या तो हम केबल से कनेक्ट करते हैं या वायरलेस मीडिया से कनेक्ट करते हैं। केबल मीडिया या वायरलेस मीडिया का उपयोग करके कंप्यूटर के बीच कनेक्शन स्थापित किए जाते हैं। आप देख सकते हो अलग अलग टाइप के नेटवर्क्स हैं, जैसे ये लैन है, इसमें क्या होगा कि एक सर्वर है जो नेट आप जो इंटरनेट प्रोवाइड कराएगा उसी से सारे स्टेशन है, सारे जो हैं वो कनेक्टेड है। अगला वैन, ऑल ओवर वर्ल्ड में जो अलग अलग कंप्यूटर्स कनेक्टेड है। ये मैन, मैन में क्या हो गया कि एक ही ऑफिस की कई सारी ब्रांचेज हैं, अलग अलग कॉलोनीज में है, तो वो आपस में कनेक्टेड रहेंगे मैन से। ये पैन है, पैन का मतलब ये हो गया कि मेरे पास एक लैपटॉप है, अब उस लैपटॉप से मैं क्या कर रही हूँ, wireless keyboard, wireless mouse attach कर रही हूँ। तो एक लैपटॉप से जितने अप्लायंसेज आप कनेक्ट कर सकते हो वो पैन हो गया, पर्सनल एरिया नेटवर्क। इन्हीं सब के बारे में पढ़ना स्टार्ट करने वाले हैं। सबसे पहला है LAN, local area network. It is a group of computer and devices which are connected in a limited area. ये उन कंप्यूटर या उपकरणों का समूह है जो एक सीमित क्षेत्र में, जैसे स्कूल, घर, कार्यालय के अंदर होते हैं। Ethernet bus network are the most common examples of LAN. Ethernet जो है वो सबसे कॉमन एग्जाम्पल है लैन का, ठीक है। लैन में क्या होगा, एक ही घर के अंदर 5-6 कंप्यूटर्स हैं, या फिर आप कह सकते हो कि एक ऑफिस के अंदर 5-6 कंप्यूटर्स हैं, तो सारे जो कनेक्ट होंगे वो लैन से कनेक्ट होते हैं, और ईथरनेट बहुत कॉमन एग्जाम्पल है। अगला है MAN, metropolitan area network. Main में क्या होगा, जैसे देखो मैन है, अब क्या हुआ, यहाँ पे गवर्नमेंट के ऑफिसेज हो गए या यूनिवर्सिटी का कैंपस हो गया, ऑफिस की बिल्डिंग हो गई, तो सबको इंटरनेट प्रोवाइड कराएगा। ये पूरी सिटी, मतलब आप समझो सबसे छोटा हो गया लैन, उससे बड़ा हो गया आपका मैन। सबसे छोटा लैन भी नहीं है, लैन से छोटा है पैन, पर्सनल एरिया नेटवर्क, लेकिन वो मैं उस कैटेगरी में भी नहीं रखूंगी। इससे बड़ा होगा वैन, वाइड एरिया नेटवर्क। तो मैन की बात करूं, it consist of a computer network across an entire city. पूरी सिटी के अंदर जो नेटवर्क होगा वो मैन के अंदर आएगा। तो एक शहर में जो कंप्यूटर नेटवर्क है वो मैन के अंदर आएगा। The size of metropolitan area network is larger than LAN. ये लैन से बड़ा होता है और वैन से छोटा होता है। इसके अलावा जैसे टीवी, केबल टीवी बहुत कॉमन एग्जांपल है मैन का। नेक्स्ट है वैन, यानी वाइड एरिया नेटवर्क। ये पूरा ज्योग्राफिकल एरिया, पूरी कंट्री, पूरा कॉन्टिनेंट और पूरा वर्ल्ड भी ये अपने अंदर जो है कवर कर सकता है। इंटरनेट कनेक्शन वैन का एक बहुत कॉमन एग्जांपल है। इंटरनेट कनेक्शन से क्या है, वर्ल्ड से सारे कंप्यूटर्स कनेक्टेड है, तो internet connection is very good example of WAN. PAN, personal area network. It offers to make connections of multiple devices or other equipment under the single user's environment within 10 meters or 30 feet. 10 metre या 30 फीट के अंदर अंदर अगर एक सिंगल यूजर है तो उसके जितने भी उपकरण हैं, फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास ब्लूटूथ स्पीकर्स हैं, ब्लूटूथ हेडफोन्स हैं, प्रिंटर है जो ब्लूटूथ से चलता है, माउस है, कीबोर्ड है जो ब्लूटूथ से चलते हैं, वो मैं सारे कनेक्ट कर सकती हूँ, लेकिन 10 मीटर से 30 फीट के अंदर अंदर। पेन नेटवर्क कुछ कंप्यूटर उपकरणों, telephone devices, computer, printer, smartphone, इन सबको एक साथ काम करने के लायक बनाता है। मतलब आप ये सारे अप्लायंसेज एक साथ यूज कर सकते हो।
Next is can यानी कैंपस एरिया नेटवर्क। इसके अंदर क्या है भाई, एक लैन यहाँ था, एक लैन यहाँ था, एक लैन यहाँ पर था, तो इन सबको आपस में कनेक्ट करने के लिए, डिफरेंट लैन्स को आपस में कनेक्ट करने के लिए आप यूज करते हो कैन यानी कैंपस एरिया नेटवर्क। ये छोटे छोटे भौगोलिक स्थान जैसे स्कूल, विश्वविद्यालय परिसर, कॉर्पोरेट भवनों को के साथ लैन के जोड़े को जोड़ने में मदद करता है, यानी it helps to link couples of LANs with small geographical space such as school, university campuses and corporate buildings. तो ये हो गया आपका campus area network. Next is SAN, storage area network. देखो स्टोरेज एरिया नेटवर्क है क्या, बेसिकली आप ये कह सकते हो स्टोर करने के लिए अगर आपके पास बहुत सारे कंप्यूटर्स हैं, बहुत सारे सर्वर्स हैं, तो सैन क्या करेगा, उन सबका स्टोरेज एक जगह कर सकता है। तो बहुत हाई स्पीड नेटवर्क होता है, कुछ नहीं करना है, स्टोरेज का काम करता है, that's it. जैसे ये आप देख सकते हो, ये ऑप्टिकल स्टोरेज है, लाइब्रेरी है, ये दूसरे दूसरे सर्वर्स हैं। तो सैन क्या करेगा, आप कोई भी चीज, कोई भी फाइल आप किसी में भी खोल सकते हो, that is just the SAN. It is a specialized high speed network that provides block level network access to storage. एक विशेष हाई स्पीड नेटवर्क है जो ब्लॉक स्तरीय नेटवर्क को स्टोरेज तक पहुंच प्रदान करता है। Next is VPN, virtual private network. I think ये सबको पता होगा, सबने VPN का यूज कभी ना कभी किया होगा। जैसे it extends a private network across a public network such as the internet. जैसे आप ये समझ सकते हो कि कई बार कुछ कंट्रीज में आप कह सकते हो कि कुछ वीडियोस ऐसी होती हैं जो हमें एक्सेसिबल नहीं होती, प्रोपेगेंडा मतलब कुछ ना कुछ एजेंडा होता है उन मूवीज के पीछे, तो वो बैन कर देते हैं, ठीक है। तो अगर आप देखते हो तो आप अपना VPN change कर लेते हो। VPN का मतलब क्या है कि जो एड्रेस है जो आपका, वो आप किसी और कंट्री का दिखा सकते हो, तो वो आप वीडियो फिर एक्सेसिबल हो जाती है। तो VPN क्या है कि एक ओपन नेटवर्क में अपना एक प्राइवेट नेटवर्क एस्टैब्लिश करना, एक निजी नेटवर्क का विस्तार करना। It enables users to send and receive data across shared or public networks as if they are computing devices were directly computed. देखो ये इंटरनेट है, इंटरनेट में क्या हुआ, ये आप हो, तो VPN की मदद से आप बहुत सारी डिवाइसेस आप खुद से ले सकते हो इस तरीके से, जैसे आप डायरेक्टली उनसे कम्युनिकेट कर रहे हो। तो VPN क्या है कि आपका पर्सनल, आपका प्राइवेट नेटवर्क है। VPN आप चेंज भी कर सकते हो, बहुत सारे ऐप्स आते हैं I guess Google पे। Next is types of connection. अब कनेक्शन किस किस टाइप का होता है, तो सबसे पहले मैं बात करती हूँ point to point connection, in which a dedicated link is provided between the two devices, जिसमें दो डिवाइस के बीच में बस एक ही डेडिकेटेड लिंक हो, एक ही लिंक हो जिससे वो कनेक्टेड हो। अगला है multi point connection, in which more than two devices share a single link, जिसमें दो से ज्यादा डिवाइसेस एक ही लिंक को शेयर करते हो, जैसे आपका राउटर है तो वो मल्टी पॉइंट कनेक्शन हो गया। अब बात हम करते हैं कम्युनिकेशन की। अगर डेटा जा रहा है, डेटा वापस आ रहा है, तो आना और जाना किस किस तरीके से हो सकता है। तो सबसे पहला है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन। सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन क्या है? बेसिकली वन वे और unidirectional communication between two devices. दो उपकरणों के बीच में एक तरफा संचार है, जिसमें क्या होता है, एक डिवाइस सेंडर बोला जाता है कि ये क्या हो गया, ये प्रेषक है, दूसरा रिसीवर है यानी जो रिसीव करता है। Data send through a keyboard और स्पीकर, जैसे आपका केबल टीवी हुआ क्या, सैटेलाइट से आपके केबल टीवी पे आपकी न्यूज आ रही है। अब ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि आप टीवी से वापस इंफॉर्मेशन भेज दो, तो ये सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन है, एक सेंडर है और एक रिसीवर है, that's it. Half duplex communication, ये टू वे और बाई डायरेक्शनल कम्युनिकेशन है, यानी दोनों तरफ से कम्युनिकेशन हो सकता है, आप इंफॉर्मेशन भेज भी सकते हो, रिसीव भी कर सकते हो, लेकिन एक टाइम पर नहीं हो सकती दोनों चीजें। जैसे वॉकी टॉकी, अगर एक तरफ एक टाइम पे एक जना बोल रहा है तो दूसरा जो रिसीवर होगा उसको चुप रहना पड़ेगा। मतलब इसके अंदर जो दो कंपोनेंट्स हैं, they can either be receiver और सेंडर। ये रिसीवर का काम भी कर सकता है और सेंडर का भी, और ये भी रिसीवर और सेंडर दोनों का काम कर सकता है, जैसे walkie talkie. Next is full duplex communication. Full duplex communication में क्या है कि दोनों, मतलब ये भी टू वे कम्युनिकेशन है, लेकिन इसमें एक साथ सेंड भी कर सकता है, रिसीव भी कर सकता है। इसने इसको अगर इंफॉर्मेशन भेजी हाथों हाथ ये भी इसको भेज सकता है, ऐसा नहीं होगा कि पहले ये रिसीव करेगा फिर ये सेंड करेगा, दोनों एक साथ डेटा को भेज सकते हैं और रिसीव कर सकते हैं। अब आगे जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो, ये वर्ड्स आपने अपने फोन में डेफिनेटली देखे होंगे, जहाँ पे इंटरनेट लिखा होता है, जहाँ इंटरनेट के सिग्नल्स आते हैं वहां पर। जैसे सबसे पहला है VoIP, यानी वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल आएगी, इसकी फुल फॉर्म ये होती है, मैंने आगे लिख भी रखी है। Communication methodology design to deliver both voice and multimedia communications over internet protocol. Internet की हेल्प से आवाज भी पहुंचाना और मल्टीमीडिया, ऑडियो वीडियो ये सब भी पहुंचाना, उसको बोलते हैं VoIP। Internet protocol पर आवाज और मल्टीमीडिया संचार दोनों को वितरित करने के लिए संचार पद्धति तैयार की गई है। और ये आवाज और ऑडियो में क्या फर्क है? आवाज का मतलब आप कॉल कर रहे हो तो डायरेक्टली रियल टाइम में आप अपनी वॉइस पहुंचा रहे हो, ऑडियो मैसेज कोई हो आप वो भी पहुंचा सकते हो। अगला है VoLTE, voice over long term evolution. ये है वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल।
ठीक है, ये है VoLTE, voice over long term evolution. ये क्या है, बहुत हाई स्पीड कम्युनिकेशन है जिसमें मोबाइल फोन्स का आप यूज करते हो, और इसमें मेन चीज है internet of things and wearables. मतलब अगर आपने बहुत सारी, आपने स्मार्ट वॉच डाल रखी है, ईयरफोन्स डाल रखे हैं, तो सारी आपस में एक साथ कनेक्टेड हैं। अगर मैं कुछ फोन में डेटा चला रही हूँ तो वो मेरी वॉच में भी रिसीव हो रहा है, मेरे ब्लूटूथ में भी रिसीव हो रहा है, तो वो है वोल्टे आपका। तो VoIP और VoLTE ये चीज हो गई। नेक्स्ट is network topology. मतलब क्या है, देखो नेटवर्क में तो आपको पता है ना बहुत सारे कंप्यूटर सिस्टम्स एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं, राइट। तो अब क्या है, अब आपको ये देखना है कि बहुत सारे सिस्टम्स आपस में एक दूसरे से कैसे कनेक्टेड है। तो it is the arrangement of various elements, links, nodes etcetera of a computer network. एक कंप्यूटर नेटवर्क के विभिन्न तत्वों की व्यवस्था कैसी कैसी है, यानी उसमें कितने सिस्टम्स हैं, यानी कितने कंप्यूटर हैं, कितने लिंक हैं, एक कंप्यूटर को जोड़ने वाला कितनों से लिंक कर रहा है उसको। Two basic categories of network topologies are physical topologies and logical topologies. जो दो आप कह सकते हो बेसिक कैटेगरी है वो है फिजिकल टोपोलॉजी और लॉजिकल टोपोलॉजी। लेकिन इनके अलावा जो मेन कनेक्शन होता है एक कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर से कैसे कनेक्टेड रहेगा, वो होती है टोपोलॉजी। आप वायर यूज करते हो, लिंक यूज करते हो, कि बहुत सारे मेथड्स हैं जो आप यूज करते हो बहुत सारे कंप्यूटर सिस्टम को कनेक्ट करने के लिए, राइट। तो वही चीज मैं आपको बता रही हूँ। अब आप जो पढ़ने वाले हो सारी टोपोलॉजी, सारी शेप्स पढ़ने वाले हो। टोपोलॉजी का मतलब है कंप्यूटर सिस्टम कैसे कैसे कनेक्टेड है। अभी मैं कंप्यूटर वर्ड यूज कर रही हूँ, मैं आगे कंप्यूटर वर्ड यूज नहीं करूंगी, मैं उनकी जगह यूज करूंगी नोड्स। नोड्स का मतलब है कंप्यूटर सिस्टम, बहुत बेसिक सी चीज है। तो बहुत सारी हैं जैसे बस, रिंग, स्टार, मैश, ट्री, तो बहुत सारी टाइप की हैं, आप देख सकते हो। हाइब्रिड है, बस है, नेट रिंग है, स्टार है, सबके बारे में एक एक करके पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले है बस टोपोलॉजी। इसे लीनियर बस टोपोलॉजी भी बोलते हैं क्योंकि बिल्कुल लाइन की शेप में है। All computers are connected with a central cable. जितने भी कंप्यूटर है सेंट्रल केबल से कनेक्टेड रहते हैं। मल्टी पॉइंट कनेक्शन होता है, एक ये रहा पॉइंट, एक ये रहा पॉइंट, एक ये रहा पॉइंट, एक ये रहा पॉइंट, तो बहुत सारे पॉइंट्स हैं, तो that is why it is called multi point. अगर कहीं भी केबल में कुछ प्रॉब्लम आ गई तो पूरा नेटवर्क खराब हो जाएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Transmission speed is slow in bus topology. जो स्पीड होती है डेटा के ट्रांसफर की वो बहुत ज्यादा कम होती है। Terminators are used at the end of central cable. Starting में और एंड में आप टर्मिनेटर यूज करते हो ताकि पता लग जाए यहाँ से शुरू है और यहाँ पे खत्म है, तो टर्मिनेटर का हम यूज करते हैं। अगली है रिंग टोपोलॉजी। रिंग का मतलब कुछ नहीं है, बेसिकली साइक्लिक है।
एक कंप्यूटर दो से कनेक्ट होगा, वो और दो से कनेक्ट होगा, तो इस तरीके से क्या होता है, रिंग बन जाती है पूरी। The structure of network is formed similar to as of a ring. इसकी संरचना एक रिंग के समान होती है। Nodes are connected in circular manner, यानी एक गोलाकार तरीके से जुड़े हुए होते हैं। ट्रांसमिशन स्पीड इसमें भी कमी होती है। In order for all the computers to communicate, all the computers must be turned on. अगर आपको सब कंप्यूटर्स को ये कह सकते हो कि इंफॉर्मेशन देनी है तो सारे के सारे ऑन होने चाहिए। Link is unidirectional, unidirectional ही होता है, एक ही डायरेक्शन में कम्युनिकेशन होती है। Next is star topology. इनकी ना शेप के बेसिस पे बस इतना ही पढ़ना है कि कौन कौन से टाइप की टोपोलॉजीज होती हैं और इतना कुछ करने की नीड नहीं है। जैसे स्टार टोपोलॉजी की बात करूं तो स्टार टोपोलॉजी में क्या होगा, आप अगर कुछ याद करना है ना आप इस तरीके से याद कर सकते हो। ये हो गया स्टार, ठीक है। जितने भी नोड्स हैं वो सारे एक सेंट्रल डिवाइस से कनेक्ट होंगे और इस सेंट्रल डिवाइस को हम बोलते हैं हब। इस सेंट्रल डिवाइस को हम बोलते हैं हब। तो all the nodes devices are connected to a centralized device which is known as hub in the structure. तो हब में कनेक्टेड होंगे। इजीली ऐड और रिमूव डिवाइस, बहुत आसान है डिवाइस को ऐड करना, जस्ट एक तार ही आपको जोड़ना है। रिमूव करना भी आसान है, एक तार आपको हटाना है। Problem identification easy in star topology. अगर मान लो कोई भी खराब हो गया तो ये पहचान करना भी बहुत आसान होता है कि कौन सी डिवाइस जो है वो खराब हुई है। Data communication is fast due to hub switch connectivity. Data communication बहुत तेज होता है क्योंकि इससे पहले जो आपने दो पढ़े हैं उसमें क्या होगा कि पहले एक कंप्यूटर के पास जाएगा, फिर दूसरे, फिर तीसरे, फिर चौथे, फिर जहां डेस्टिनेशन होगी वहां जाएगा। इसमें क्या है, यहाँ से डेटा जाना है, अब जिसके पास जाना है डायरेक्टली उसके पास जा सकता है, बाकियों तक पहुंचने की जरूरत नहीं है। तो it is called it, this is why इसकी जो स्पीड है वो काफी ज्यादा होती है। If central device fails, हाँ ये चीज है, अगर ये सेंट्रल डिवाइस हब फेल हो गया तो ये पूरा का पूरा सिस्टम ही खराब हो जाता है। तो ये है आपकी star topology. Next is mesh topology. Mesh topology के अंदर क्या है, each nodes provide an individual link to another node. ये मैश है, प्रॉपर जाल, हर डिवाइस सबसे कनेक्ट होगी। अगर मैं इस बीच वाले कंप्यूटर की बात कर रही हूँ तो ये बाकी 6 के 6 कंप्यूटर से कनेक्टेड है। मैं इसकी बात कर रही हूँ तो ये भी 6 के 6 कंप्यूटर से कनेक्टेड है। मैश टोपोलॉजी सबसे महंगी होती है क्योंकि इसके अंदर सबसे ज्यादा वायर्स यूज होते हैं, क्योंकि इसमें हर कंप्यूटर बाकी सब कंप्यूटर से कनेक्टेड है। इसको ऑपरेट करना है तो सब ऑन करने की जरूरत नहीं होती, जिस जहां से भेजना है उसको ऑन करो, जहां तक भेजना है उसको ऑन करो, सीधा इंफॉर्मेशन चली जाएगी। और हाई स्पीड, बहुत हाई स्पीड का नेटवर्क होता है। It means every node in the entire network is directly connected to every other node in the network. इसका मतलब यह है कि पूरे नेटवर्क में हर एक नोड हर दूसरे नोड से सीधा जुड़ा हुआ होता है और सभी टोपोलॉजीज में सबसे ज्यादा जो कॉम्प्लिकेटेड है, जटिल है, वो यही है। मैश टोपोलॉजी में डेटा संचार की तेज गति होती है, यानी इसमें जो स्पीड होती है वो बहुत ज्यादा होती है। Any fault in the network does not affect the entire network. अगर कोई एक सिस्टम खराब हो गया बाकी सिस्टम पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा।
मोस्ट एक्सपेंसिव टोपोलॉजी है, मैं आपको बता ही चुकी हूँ, क्योंकि सबसे ज्यादा वायर्स हम इसी में यूज करते हैं और इसका फॉर्मूला भी है, लर्न कर। नेक्स्ट है ट्री टोपोलॉजी। ट्री टोपोलॉजी क्या है? बेसिकली बस और स्टार का कॉम्बिनेशन है। ये बस जा रही है, अब इसके अंदर क्या होगा, कहीं पे भी आपने स्टार बना दिया, यानी यहाँ से कनेक्ट कर दिए, स्टार में यही तो था, तो ये हो गया आपका tree topology. Tree topology is made by connecting various stars topology via central bus cable, backbone cable. यानी इसमें क्या होगा, बहुत सारे स्टार्स लो, उनको एक सीधी लाइन से जोड़ दो, उसको बोलते हैं ट्री टोपोलॉजी। विभिन्न स्टार टोपोलॉजी को केंद्रीय बस बैकबोन केबल के माध्यम से जोड़कर ट्री टोपोलॉजी बनाई जाती है। इसको एक्सपेंडेड स्टार टोपोलॉजी भी कहा जाता है कि स्टार टोपोलॉजी का एक्सटेंडेड वर्जन है आपका ट्री टोपोलॉजी। अगर सेंट्रल केबल बैकबोन या इसमें कोई, आप ये समझो कि अगर जो सेंट्रल हब में अगर कोई दिक्कत आ गई, वो तो स्टार में था ही ना कि अगर हब में जो सेंट्रल सिस्टम है उसमें दिक्कत आ गई तो पूरा सिस्टम खराब हो जाएगा। वो सेम इसमें है कि अगर ये हब में दिक्कत आ गई तो ये पूरा का पूरा जो नेटवर्क है वो फंक्शन नहीं करेगा। Next is cloud computing. Cloud computing का मतलब क्या है? बेसिकली आप जो भी डिवाइस, जो भी आप काम कर रहे हो वो इंटरनेट पे स्टोर हो रहा है, कोई आईडी के हेल्प से, आईडी की मतलब आप कह सकते हो आईडी के माध्यम से, या फिर कोई क्लाउड स्टोरेज है उसके हेल्प से। अब उसके बाद क्या है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मान लो कॉन्टेक्ट्स है हमारे फोन के, वो हमने गूगल पे सेव कर रखे हैं, फोन खो जाता है तो हमें कॉन्टेक्ट्स की अब दिक्कत नहीं रहती, क्योंकि हम जब भी नया फोन में अपनी ईमेल आईडी डालेंगे, गूगल अकाउंट लॉगिन करेंगे, सारे कॉन्टेक्ट्स आ जाएंगे। तो वो क्लाउड कंप्यूटिंग है। आप क्या कर रहे हो इसके अंदर, computer based services are delivered over internet और क्लाउड। जो कंप्यूटर से आधारित सेवाएं हैं उन्हें इंटरनेट पर हम, इंटरनेट के थ्रू हम उसको ट्रांसफर करते हैं। And it is accessible to the user from anywhere using any device. तो किसी भी डिवाइस पे ये काम करने लग जाएगा। For example when we store our pictures and files as backup on internet, हम बैकअप बनाते हैं पिक्चर्स का, तो वो क्लाउड कंप्यूटिंग ही है। अब networking डिवाइसेस, computer networks तो हमने पढ़ लिया, टोपोलॉजीज पढ़ ली, अब हम बात करते हैं हमारे पास कौन कौन से डिवाइसेस हैं जो नेटवर्क में चाहिए होती हैं। सबसे पहला मॉडम। मॉडम आपने पिछली वीडियो में भी पढ़ा था। मॉडम का बेसिक काम ये होता है, ये आपका इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है। मान लो ये जियो का ऑफिस है, यहाँ से जो भी कंप्यूटर, जो भी नेटवर्क आएंगे, मॉडम का काम ये है, असल में मॉडम ना केबल्स के थ्रू कनेक्टेड रहता है। अब उन केबल्स में एनालॉग सिग्नल ट्रांसफर हो सकता है, ट्रांसमिट हो सकता है, जबकि हमारे कंप्यूटर में डिजिटल सिग्नल। तो मॉडम का काम होता है बाहर से एनालॉग को पकड़ना और जब तक हमें देगा उसको डिजिटल में कन्वर्ट कर देना। It stands for modulator demodulator. Modem converts digital signal from the computer into analog that can travel through telephone lines. इसका काम होता है एनालॉग सिग्नल को, देखो यहाँ से डिजिटल सिग्नल आया, इसने उसको एनालॉग में कन्वर्ट किया, ये टेलीफोन लाइंस के थ्रू हमारे वाले मॉडम तक आया, हमारे वाले मॉडम ने एनालॉग सिग्नल पकड़ा, उसको डिजिटल में हमको दे दिया। तो ये होता है आपका मॉडम का काम।
नेक्स्ट है ईथरनेट कार्ड। ईथरनेट कार्ड आपने पक्का कहीं ना कहीं पढ़ा होगा। ईथरनेट कार्ड का एक और नाम है NIC, network interface card. तो ईथरनेट को नेटवर्क इंटरफेस कार्ड या NIC भी बोला जाता है। बेसिकली ये एडेप्टर है जिससे आप एक वायर्ड नेटवर्क आप क्रिएट कर सकते हो। वायर्ड नेटवर्क स्थापित करने के लिए उपयोग किया जाने वाला network adapter. Ethernet cards can support data transfer between 10 Mbps and 1 Gbps। Ethernet card से आप 10 Mbps से लेकर 1 Gbps तक का जो डेटा है वो आप ट्रांसफर कर सकते हो, यानी एक सेकंड में 10 MB से लेकर एक सेकंड में 10 GB तक, 1 GB तक आप ट्रांसफर कर सकते हो। और हर कार्ड का एक एड्रेस होता है, मैक एड्रेस जिसको बोलते हैं, जो यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकता है कि कौन सा कंप्यूटर है उस नेटवर्क पर। तो ये होता है आपका ईथरनेट कार्ड। अब हम बात करते हैं रिपीटर। देखो ये कार्ड क्या है कि अगर वायर्ड नेटवर्क आपको क्रिएट करना है तो आप ईथरनेट कार्ड का यूज कर सकते हो। ये ना भी आगे आएगा तो मैं आपको बता भी दूंगी ये कैसा दिखता है। Next is repeater. देखो रिपीट का मतलब तो पता है ना हमें क्या होता है, वापस रिपीट करना। कई बार क्या होता है, अगर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक सिग्नल्स भेजने हैं तो थोड़ी दूर जाते जाते तक वो सिग्नल्स वीक होने लगते हैं, तो हम रिपीटर लगा देते हैं ताकि सिग्नल्स की स्ट्रेंथ वापस बढ़ जाए, ताकि जब तक वो हमारे पास आए वो वीक ना हो, वो फेड ना हो। तो रिपीटर का बस ये काम होता है। सिग्नल इस सीमा से अधिक अपनी एक सीमा से अधिक अपनी शक्ति खो देते हैं और कमजोर हो जाते हैं। ऐसी स्थितियों में मूल संकेतों को पुनर्जीवित करने के लिए रिपीटर का यूज किया जाता है। Simple. Signals lose their strength beyond this limit and become weak. In such conditions, original signals need to be regenerated. Repeater works with signals on the cables to which it is connected. Repeater जो है हम क्या लगाएंगे, केबल के बीच में लगा देंगे ताकि वो रिपीट हो जाए। हब तो आपको पता है क्या था, जो आपने स्टार टोपोलॉजी में यूज किया था। बेसिकली ये एक हब है, आपने ये उसमें देखा होगा जो आपके टीवी जिनसे चलते हैं सेट टॉप बॉक्स में आपने डेफिनेटली देखा होगा, ये हब है। इसमें बहुत सारे स्विचेस होते हैं, आप बहुत सारी डिवाइसेस एक साथ कनेक्ट कर सकते हो। जैसे स्टार टोपोलॉजी में आपने बहुत सारी डिवाइसेस एक साथ कनेक्ट की थी, तो it acts as a connector of several computers. Data arriving on any of the lines are sent out on all the others. किसी भी लाइन पर डेटा अगर आ रहा है तो वो सब तक जाएगा, सभी डिवाइसेस पे वो डेटा जाएगा। If data from two devices come at the same time they will collide. हाँ ये भी चीज है, अगर दो डिवाइस कनेक्टेड करी है, दोनों डिवाइस में एक साथ डेटा आ गया तो ये हैंग होने लग जाएगा, क्योंकि कोलाइड डेटा करेगा, डेटा जो है वो आपस में टकराएगा ही टकराएगा। Next is switch. Switch router में बहुत कंफ्यूजन होती है, तो स्विच राउटर गेटवे में तो अच्छे से पढ़ लीजिएगा। स्विच क्या है देखो, It connects multiple computers और कम्युनिकेटिंग डिवाइसेस। ये सारी वही डिवाइसेस हैं जो बहुत सारे नेटवर्क, बहुत सारे डिवाइसेस को कनेक्ट करती हैं। ईथरनेट कार्ड ले लो, मॉडम ले लो, या फिर आपका ये हब हो गया, या फिर आपका स्विच हो गया, ठीक है। अब सुनना अच्छे से मैं क्या बोल रही हूँ। When data arrives, अब डेटा आ गया आपके पास, switch extracts the destination address from the data packet. देखो स्विच का काम है, वो क्या करेगा, वो ये देखेगा वो जो डेटा आपके पास आया है ये पहले उसको खुद पढ़ लेगा और ये पता लगाएगा कि इस डेटा को जाना कहाँ तक है, इसकी डेस्टिनेशन कहाँ तक है। उसके बाद टेबल में देखेगा कि वो उसका एड्रेस क्या है और तब उसको भेज देगा। तो स्विच का ये काम होता है। जब डेटा आता है तो स्विच डेटा पैकेट से गंतव्य का पता निकालता है और यह देखने के लिए तालिका में देखता है कि पैकेट कहाँ भेजा जाएगा। तो स्विच का क्या काम है, डेटा को कहाँ तक भेजना है वहां तक का पता करना। इसको इंटेलिजेंट हब भी बोलते हैं। हब क्या कर रहा था, डेटा आ रहा था वो सब जगह भेज रहा था, है ना। तो आप ये समझ लो हब तो हर जगह भेज रहा था, हब के बाद अपडेटेड वर्जन आया स्विच। स्विच को ये पता है सब जगह नहीं भेजना मुझे, मुझे बस ये पता लगाओ पहले डेटा पढ़ के कि इसको पर्टिकुलर कहाँ तक जाना है। तो आप ये समझो हब और स्विच में ये फर्क है, हब हर जगह भेज रहा था और स्विच पर्टिकुलरली जहां पे जाना है सिर्फ उसको उधर ही भेजेगा। It sends signals to only selected devices instead of sending to all and thus reducing the network traffic. ये सभी को भेजने की बजाय केवल चयनित उपकरणों को संकेत भेजता है और इस प्रकार नेटवर्क ट्रैफिक को कम करता है, इसीलिए इसको इंटेलिजेंट हब के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका स्विच। ये रहा स्विच। अब इसको अगर मान लो ये सारी डिवाइसेस कनेक्ट हैं, यहाँ से डेटा आया तो ये उस डेटा को पढ़ के ये पता लगाएगा, ये सब तक नहीं भेजेगा, ये सिर्फ उसको भेजेगा जहां तक इसको जाना होगा। Next is router. Router एक लैन को इंटरनेट से कनेक्ट करता है। बेसिकली अगर मैं ये बोल रही हूँ कि हमारे ऑफिस में 5 कंप्यूटर्स हैं, वो 5 कंप्यूटर्स आपस में कनेक्टेड हैं लैन से, लेकिन उनको नेटवर्क इंटरनेट कौन देगा, वो राउटर देगा। मैंने आपको बताया भी था कि मॉडेम क्या करता है, बाहर के इंटरनेट से हमें जोड़ता है, और राउटर क्या करता है, बाकी सब डिवाइसेस को हमारे इंटरनेट से जोड़ता है, जो हमारे पास सारी डिवाइसेस हैं। तो राउटर क्या करेगा, लैन को इंटरनेट से जोड़ेगा। It can analyse the data being carried over a network, decide and alter how it is packaged and send into another network of a different type. मतलब क्या है, सुनिए, जितना भी डेटा आ रहा है ये उसको एनालाइज करेगा कि क्या क्या डेटा आ रहा है, फिर ये अपना दिमाग लगाएगा कि अच्छा ये डेटा अगर जाना ही है तो क्यों ना मैं ऐसा करूं कि ये आप समझो कि आप एक डिलीवरी बॉय हो या डिलीवरी गर्ल हो, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। आपके पास 10 पैकेज थे, तो अब आपको ये दिख रहा है कि 10 में से 3 पैकेज तो ऐसे हैं जो एक ही एरिया में जाएंगे। तो आप क्या करोगे, पहले सारे पैकेज ले लोगे, उन्हें देख लोगे कि कहाँ कहाँ के हैं, फिर उन्हें मॉडिफाई कर दोगे कि ये 3 एक साथ रख दिए, ये 4 एक साथ रख दिए, ये 3 एक साथ रख दिए, कि ये ऐसे ऐसे जाएंगे। तो ये काम है आपका राउटर का। तो राउटर क्या करता है, डिसाइड कर सकता है और चेंज कर सकता है कि कैसे पैकेज हम कैसे पैकिंग होगी और कैसे वो दूसरे नेटवर्क तक जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, डेटा को एक निश्चित आकार के पैकेट में बांटा जाए तो उसको साइज चेंज कर सकता है। मान लीजिए इन पैकेटों का एक अलग प्रकार के नेटवर्क पर ले जाना है। देखो सुनो, सपोज these packets, आपके पास डेटा आया तो डेटा ना पैकेट्स के रूप में आएगा, एक पैकेट, दूसरा पैकेट, तीसरा पैकेट। तो अब क्या हुआ, ये पैकेट्स को आपको दूसरे नेटवर्क में लेकर जाना है जहां पे बड़े बड़े पैकेट्स नहीं जा सकते। तो राउटर क्या करेगा, उसको खोलेगा, छोटे छोटे पैकेट बनाएगा और फिर भेज देगा। तो मतलब ये समझो, हब था सबसे बेसिक, हब के बाद अच्छा आया आपका स्विच। स्विच ने क्या किया था, वो सब जगह ना भेज के एक जगह भेज रहा था। राउटर उससे भी अपडेटेड वर्जन आ गया। राउटर क्या कर रहा है, अब वो डेटा को चेंज कर रहा है कि ठीक है इस डेटा में से बस ये वाली चीज इधर जानी है, तो डेटा के अंदर से सिर्फ इस चीज का पैकेट बना के उसने उसको भेज दिया। तो ये हो गया आपका राउटर। राउटर ऐसा दिखता है कुछ। और पहले यही था कि हम राउटर को, जैसे अगर मैं बात करूं कि हमने बहुत सारी डिवाइसेस कनेक्ट करी, हमने अपना ब्लूटूथ हेडफोन कनेक्ट कर दिया, हमने स्मार्ट वॉच कनेक्ट कर दी, तो जितना डेटा आपका कंप्यूटर यूज करेगा उतना डेटा आपके स्मार्टफोन, वॉच या ब्लूटूथ हेडफोन्स यूज नहीं करेंगे, तो वहां पे कम कम पैकेट में डेटा जाता है। तो ये है आपका राउटर। Next is gateway. देखो गेटवे क्या है, ये कॉम्बिनेशन है सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर दोनों का, यानी इसमें खुद की प्रोसेसिंग भी होती है और आप टच भी कर सकते हो, फिजिकल भी है। It is used to connect different types of two or more networks having different protocol, services, environment. अब मेरे पास क्या था, दो अलग अलग नेटवर्क थे, ये अलग रूल्स फॉलो कर रहा था, ये अलग रूल फॉलो कर रहा था, इसका अलग एनवायरनमेंट था, इसका अलग एनवायरनमेंट था, दोनों में अलग अलग डिवाइसेस थी। मुझे इनको कनेक्ट करना है तो गेटवे से मैं कनेक्ट करूंगी। It serves as the entry and exit point of a network. ये एंट्री का पॉइंट काम भी कर सकता है और एग्जिट का काम भी कर सकता है। ये नेटवर्क के प्रवेश और निकास बिंदु के रूप में कार्य करता है, क्योंकि रूटिंग पथ का उपयोग करने के लिए नेटवर्क में आने और बाहर जाने वाले सभी डेटा को पहले गेटवे से गुजरना होगा। तो हम क्या करते हैं, देखो मेरी बात सुनो, अगर एक नेटवर्क में एक कंप्यूटर सिस्टम है, उसे कम्युनिकेट करना है बाहर के किसी नेटवर्क से, फॉरेन नेटवर्क से, मतलब उसके नेटवर्क का कंप्यूटर सिस्टम नहीं है, बाहर का कोई कंप्यूटर सिस्टम है, तो वो क्या करेगा, जैसे देखो मेरी बात सुनो, गेटवे का मतलब यह है कि अभी तक जो आपका काम हो रहा था ना विद इन ए स्टेट हो रहा था, एक स्टेट के अंदर अंदर हो रहा था। अब एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाना है तो आपको उसका बॉर्डर क्रॉस करना पड़ेगा ना। अब बॉर्डर पे तो चेकिंग रहती है, सेम वो गेटवे है। आप गेटवे को एंट्री भी बोल सकते हो और एग्जिट भी बोल सकते हो। अगर आप जा रहे हो तो दूसरे के लिए एंट्री है, दूसरे स्टेट में जाने के लिए एंट्री है, वापस आ रहे हो तो अपने स्टेट को छोड़ने के लिए वो एग्जिट पॉइंट है। तो सेम गेटवे का क्या होता है कि अगर एक नेटवर्क के कंप्यूटर को फॉरेन नेटवर्क के कंप्यूटर से कम्युनिकेट करना है तो वो डेटा को उसे गेटवे में भेजना पड़ेगा, वो वहां से होके दूसरे सिस्टम तक। अब वहां से पहुंचते ही क्या होगा, उसके बाद गेटवे बता देगा, यानी जो आपका चेकिंग होती है, चेकिंग पोस्ट होता है बॉर्डर पे, वहां से पूछ लो कि हमें यहाँ जाना है, वो आपको बेस्ट पॉसिबल रूट बता देंगे कि यहाँ से चले जाओ। सेम गेटवे का यही काम है। ये एक नेटवर्क था, ये एक नेटवर्क था, ये रहा बीच में गेटवे, ठीक है। अब यहाँ से जाने के बहुत सारे रास्ते थे, तो यहां से डेटा गया गेटवे में, अब गेटवे ने बता दिया कि सीधा रास्ता पकड़ना, सबसे छोटा रास्ता वही है। तो ये है आपका गेटवे का काम। देख सकते हो ये एक सर्वर था, ये एक सर्वर था, बीच में गेटवे लगा हुआ है, तो जो भी एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस में जाना होगा गेटवे के थ्रू ही वो डेटा जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं ब्रिज की। देखो, it works on data link layer of OSI। OSI एक मॉडल है, तो उसमें डेटा को लिंक करता है। ये कैसे? It is used to connect same और similar types of two or more networks. <clears throat> Gateway और ब्रिज में फर्क है। ब्रिज में क्या है, दो तीन अलग अलग फॉरेन नेटवर्क्स थे, मतलब अलग अलग नेटवर्क थे, लेकिन उनमें सेम टाइप के रूल्स फॉलो हो रहे थे। हैं अलग अलग, एक एक स्कूल का है, एक एक स्कूल का है और एक एक स्कूल का है, पर हैं तो तीनों स्कूल के ना, सेम तरीके से काम करेंगे। तो ब्रिज क्या करता है, सिमिलर टाइप के नेटवर्क्स को कनेक्ट करने में मदद करता है। It is also used to divide a big network into two or more smaller networks. जैसे मैं बात कर रही हूँ, स्कूल का एक नेटवर्क बन गया, बहुत बड़ा नेटवर्क है। अब इसमें बहुत सारे अलग अलग स्कूल लिए, इनके अलग छोटे छोटे नेटवर्क्स बन गए, तो इन सबको कनेक्ट करने के लिए काम जो करता है वो करता है bridge. Next is MAC address. MAC address के फुल फॉर्म, पहले तो मैक की फुल फॉर्म क्या है, media access control address. Media access control address, इसका मतलब क्या है सुन लो। It is engraved on NIC at the time of manufacturing and is permanent. जो NIC थी, जो ईथरनेट कार्ड था, उस पर मैक एड्रेस लिखा जाता है और परमानेंट होता है। 12 डिजिट का हेक्साडेसिमल नंबर है और 48 बिट्स होती हैं लेंथ में। बेसिकली आप देख सकते, आपको लर्न क्या करना है, कितने डिजिट्स हैं, तो 12 डिजिट का मैक एड्रेस होता है। The first 6 digit represent manufacturer's ID. जो शुरुआत की 6 डिजिट होती हैं वो रिप्रेजेंट करेंगी जिसने इसको बनाया है उसकी आईडी क्या है। लास्ट की जो 6 डिजिट हैं वो आपकी डिसाइड करेंगी जो कार्ड नंबर है उसका सीरियल नंबर क्या है। जैसे ये बनते हैं बहुत सारे कार्ड सीरियल नंबर में बनते हैं, तो लास्ट की 6 डिजिट कार्ड का सीरियल नंबर और शुरुआत की 6 डिजिट मैन्युफैक्चरर की ID. Next is IP address. IP address क्या होता है? Internet protocol address. Basically ये पूरा सिस्टम है एक, बहुत सारे कंप्यूटर्स अटैच हैं, तो हर कंप्यूटर का एक एड्रेस होगा जो सब बिल्कुल यूनिक होगा। तो उस आईपी एड्रेस से हम पता लगा सकते हैं कि इस नेटवर्क में इस वाले नंबर की बात हो रही है। तो आईपी एड्रेस क्या है? किसी सिस्टम को पहचानने के लिए किसी नेटवर्क में से हम इसका यूज करते हैं। ये बिल्कुल लॉजिकल एड्रेस है। ये 32 बिट का होता है और 4 नंबर इसमें होते हैं। देखो 1 2 3 4। इसके अलावा 32 बिट्स का होता है और नंबर जो है वो 0 से 255 के बीच में हो सकता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दो तरीके का आईपी एड्रेस होता है, IPv4, IPv6। ठीक है, इसमें 4 नंबर्स होंगे और इसमें 6 नंबर्स होंगे। ये 32 बिट का होगा और ये 128 बिट का होगा। ये लर्न, ये प्रॉपर रटने वाली चीज है, तो एक बार लिख लेना। जैसे मैक एड्रेस था वो 48 बिट्स का था, और जो आपका IPv4 है वो 32 बिट का है, और 6 वाला 128 बिट का है। जो नंबर होंगे IPv4 में वो कितने होंगे, 0 से 255 के बीच में। और कैसे पता लगता है, 2 की पावर जो भी यहाँ पर लिखा हो, IPv4 है तो 2 की पावर 4, मान लो ये आएगा आपका, नहीं 2 की पावर 4 नहीं होगा ये, एक्चुअली I think कुछ मिस्टेक हो गई, 0 से 255, असल में ना 0 से 256 के बीच के नंबर्स हम काउंट करते हैं, तो 0 से 255 हो गया जहाँ आप यूज कर सकते हो। सेम IPv6 में 126 बिट्स हैं या 16 बाइट्स हैं जो कि आप यूज कर सकते हो। ये हो गया IP address. Now let me come to malware, यानी अब जो आ गए, अब आपके कंप्यूटर को जो जो हार्म पहुंचा सकते हैं हम उन टॉपिक्स पे आ गए। सबसे पहला है malware. It stands for malicious software, यानी दुर्भावनापूर्ण सॉफ्टवेयर, यानी आपको नाम से पता लग रहा है कि इसकी इंटेंशन सही नहीं है। It is a small program that can come in our system from anywhere. ये बहुत छोटा सा प्रोग्राम है जो हमारे सिस्टम में कहीं से भी आ सकता है। एंड then infects और हार्म्स our system, और हमारे सिस्टम को नुकसान पहुंचा सकता है। Virus, worm, trojan horse, spyware, adware, rootkit, key loggers, logic bomb, ransomware, ये इसके एग्जाम्पल, ये सब आपने पढ़ रखे हैं बेसिकली। अब आप बस आपको एक बार इनको ऊपर से गो थ्रू करना है क्योंकि इनके नेम से ही पता लगेगा। सबसे पहला है वायरस। वायरस की full form vital information resource under siege. जो वाइटल इंफॉर्मेशन है, जो बहुत जरूरी इंफॉर्मेशन का रिसोर्स है, वो सीज के अंदर है, यानी वो कोई भी उस पर कब्जा कर सकता है। It is a program that replicates its own code by attaching itself. देखो ये बिल्कुल बायोलॉजी वाले वायरस की तरह है, अपने आप को रेप्लिकेट करता है लेकिन उससे पहले किसी अटैच करेगा किसी के साथ, जैसे होस्ट की जरूरत होती है। ये अपने कोड को दूसरे निष्पादन योग्य फाइलों से जोड़कर इस तरीके से दोहराता है कि संक्रमित निष्पादन योग्य फाइल निष्पादित होने पर वायरस कोड निष्पादित हो जाता है। मतलब क्या है कहने का कि अपने आप को रिपीट करेगा, कैसे? उन फाइल से अटैच करेगा अपने आप को जो एग्जीक्यूटेबल है, यानी जिन पे क्लिक करते ही जो खुल जाती हैं। जैसे ही आप क्लिक करोगे, एग्जीक्यूटेबल फाइल है जिसको एग्जीक्यूट करोगे, यानी कुछ ऐसी फाइल है जिसको क्लिक करते ही कुछ काम होना शुरू हो जाएगा, तो जैसे ही वो काम होना शुरू होगा एकदम से वायरस जो है वो अपना काम करना शुरू कर देगा। Almost all viruses are attached to an executable file. जितने भी वायरस होते हैं लगभग सारे अपने आप को अटैच करते हैं किसी ना किसी फाइल के साथ। इसका मतलब यह है कि वायरस जो है आपके सिस्टम पे है, पर वो आपके सिस्टम को नहीं नुकसान पहुंचा रहा क्योंकि अब तक आपने फाइल पे क्लिक नहीं किया। ये तभी नुकसान पहुंचाएगा जब आप फाइल पे क्लिक करोगे। तो ये चीज है आपका वायरस।
Types of viruses are, viruses कितने टाइप के होते हैं, तो ये बस आप एक बार नाम ही पढ़ लेना इसका। फाइल वायरस है, मैक्रो वायरस है, मल्टीपार्टाइट वायरस है, ये सिर्फ नाम नाम है। Master boot, boot, stealth, cavity, tunnelling, polymorphic cluster, ये सारे आपके वायरसेस हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात, नेक्स्ट टॉपिक की बात करूं तो अगला है आपका वॉर्म, यानी राइट वंस रीड मैनी। ये भी अपने आप को रिपीट करता है, वायरस तो अपने आप को रिपीट करता ही है, वॉर्म भी रिपीट करता है। और ये क्या करेगा, ये अपने आप की कॉपी करेगा और उस नेटवर्क में दूसरे कंप्यूटर्स पे पहुंचेगा। वायरस एक कंप्यूटर को खराब करेगा, वॉर्म उसको तो खराब करेगा करेगा, उस नेटवर्क में जो और कंप्यूटर्स हैं उनको भी खराब करेगा। Worms are distinct from viruses in that they do not require a host program to run. हाँ, ये फर्क है कि वायरस वॉर्म को कोई होस्ट प्रोग्राम की आवश्यकता नहीं होती, यानी उनको चलने के लिए किसी सिस्टम या किसी फाइल की जरूरत नहीं होती। Next is Trojan horse. Trojan horse में मैं आपको बताती हूँ, इसकी एक स्टोरी है जो मैंने यही सब पढ़ते हुए सुनी थी। I don't know, I think Roman या रोम की बात है कि वहां पे क्या था, जब अटैक करना था, जो भी वॉर चल रही थी, तो सब रास्ते बंद थे, तो जिन्होंने भी भेजा तो उन्होंने घोड़ा, एक लकड़ी का घोड़ा भेज दिया, वो बिल्कुल अंदर से खोखला था और उसके अंदर वॉरियर्स थे, ताकि वो जैसे ही वो घोड़े को उस मतलब अपनी स्टेट में लेके जाएंगे, उस घोड़े को खोलेंगे, तो वो जो वॉरियर्स थे उसके अंदर से वो रात को निकल के उस रोम के गेट खोल दे ताकि वो अटैक उन पे किया जा सके। तो ट्रोजन हॉर्स का मतलब क्या है कि दिखने में तो ऐसा लगेगा कि कुछ मतलब कुछ बेनिफिशियल चीज है, बट इसके अंदर बहुत ज्यादा मैलिशियस कंटेंट होगा। A Trojan looks like a legitimate software, दिखने में ऐसा होगा कि एक लेजिटिमेट है, यानी बिल्कुल एक जो लीगल सॉफ्टवेयर है वैसा है, लेकिन जैसे ही आप इसको इंस्टॉल करोगे ये वायरस और वॉर्म की तरह काम करना शुरू कर देगा। बस फर्क इतना है कि ये अपने आप को रेप्लिकेट नहीं करता, ये स्प्रेड हो जाएगा और ये सारी जितनी भी इंफॉर्मेशन आपके कंप्यूटर में है वो ओपन हो जाएगी, कोई भी आके उसको देख सकता है, that's it. तो ये है ट्रोजन हॉर्स। तो क्वेश्चन आता है कि इनमें से कौन, एक क्वेश्चन भी आया था कि ये चार ऑप्शन में से कौन अपने आप को रेप्लिकेट नहीं करता, तो ट्रोजन हॉर्स अपने आप को रेप्लिकेट नहीं करता, ये सिर्फ आपके कंप्यूटर में जो इन्फॉर्मेशन है वो उसका एक्सेस दे देता है बाहर के यूजर्स को। Next is spyware. Spy का मतलब जासूस होता है, राइट? तो आपको पता होना चाहिए स्पाईवेयर क्या है। एक ऐसा मालवेयर है जो पर्सनल इंफॉर्मेशन को इंटरनेट के थ्रू बाहर तक वल्नरेबल बना देता है, यानी कोई भी आके उसको देख सकता है। ये क्या करेगा, जितने भी आपके आपको पता नहीं होगा, आपकी नॉलेज के बजाय के बिना आप पासवर्ड्स टाइप कर रहे हो, कुछ भी आप आईडी आप बना रहे हो, सबको रिकॉर्ड करेगा। These usually tracks internet usage and sells them to advertisers. जैसे मैं आपको बताती हूँ, हम अगर जॉब ढूंढते हैं तो हम बहुत सारी वेबसाइट्स पे हम जॉब ढूंढ सकते हैं, और आपने नोटिस किया होगा कि अगर जैसे आप जॉब ढूंढना शुरू करते हो तो कुछ लोकल जो कुछ आपने देखा होगा बीपीओ कंपनीज होती हैं, कुछ फ्रॉड कंपनीज होती हैं, उनके कॉल आने शुरू हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनका आपके जो भी आप सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हो उनसे कॉन्टेक्ट होता है, वो सारा डेटा वो उन कंपनीज को देते हैं कि ये लोग हैं जिन्होंने जॉब के लिए सर्च किया है, तो आप इनको कॉल करो, इनको जरूरत है। तो बेसिकली इस तरीके से सब कुछ चलता है। तो ये है spyware. Next is rootkit. Rootkit क्या है? बस ये समझ सकते हो कि आपके कंप्यूटर में बहुत सारे वायरस, वॉर्म्स, ट्रोजन हॉर्स सब कुछ है। रूटकिट है जो उन सबको बचाने का काम करेगा। It is an application that hides its own presence और presence of other malwares on the computer. ये एक ऐसा एप्लीकेशन है जो आपके कंप्यूटर पे अपनी उपस्थिति या दूसरे मालवेयर की उपस्थिति को छुपाता है। कैसे? By using some lower layers of operating system which makes them almost undetected by common anti-malware software। मतलब आप ये समझ लो, ये आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में ना बहुत सारी लेयर्स होती हैं, तो बिल्कुल निचली वाली लेयर में रूट्स में जाएगा, और रूट्स में जाके क्या होगा कि जो आपका कंप्यूटर सिस्टम है या उसमें जो भी आपने मालवेयर सॉफ्टवेयर को डिटेक्ट करने के लिए एप्लीकेशन डाल रखी होगी वो उसको डिटेक्ट नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो ये होता है रूटकिट। रूटकिट का मेन काम क्या है? अपनी प्रेजेंस को छुपाना और अपने साथ साथ जो और मालवेयर कंटेंट है उनको छुपाना। एडवेयर, एडवेयर तो आपको पता है कि होता क्या है। बेसिकली अगर जो कस्टमर्स पे नहीं करना चाहते किसी वेबसाइट को यूज करने के लिए, तो पहले उन्हें ऐड देखना पड़ता है, 2-3 मिनट का ऐड देखो फिर आप ऑपरेट कर सकते हो, फिर थोड़ी देर बाद ऐड देखो, तो वो एडवेयर है। It is a software that contains advertisements embedded in the application. इसके अंदर विज्ञापन होते हैं। एडवेयर को उन उपभोक्ताओं के लिए एक वैध विकल्प माना जाता है जो सॉफ्टवेयर को खरीदना नहीं चाहते, तो वो नहीं खरीदना चाहते तो वो उनको एड देखने पड़ते हैं। Next is key logger. देखो की लॉगर में आ रहा है की। की लॉगर क्या है? एक सर्विलियंस सॉफ्टवेयर है। ये नोटिस करता है आप कीबोर्ड पे क्या कौन सी कीज बहुत ज्यादा प्रेस कर रहे हो, आपके पासवर्ड्स को डिटेक्ट करने के लिए। इसीलिए अब तो वर्चुअल कीबोर्ड का ऑप्शन या सॉफ्ट कीबोर्ड लिखा हुआ आता है, जिसमें अगर आप पासवर्ड टाइप कर रहे हो तो वहीं पे सॉफ्ट कीबोर्ड आता है, यानी आपके स्क्रीन पे कीबोर्ड बना हुआ आता है, वहां पे आप स्क्रीन टाइप कर सकते, प्रेस कर सकते हो, कीज प्रेस कर सकते हो। तो it is a type of surveillance software that has the capability to record every keystroke you make to a log file. आप प्रत्येक की स्ट्रोक जो भी आप डाल रहे हो एक फाइल में डाटा डालने के लिए, उसको रिकॉर्ड करता है और उसको एनक्रिप्ट किया जाता है, रिकॉर्ड करके उसको एक दूसरी फॉर्म में स्टोर किया जाता है। एक कीलॉगर रिकॉर्डर आपके कीबोर्ड का उपयोग करके किसी भी समय आपके द्वारा टाइप किए गए त्वरित संदेश, ईमेल, किसी भी जानकारी को रिकॉर्ड कर सकता है।
Next is logic bomb. Logic bomb क्या है? बेसिकली कोड, मतलब अब ये आ जाओ प्रोग्रामर्स पे मैं बात कर रही हूँ, वो क्या करेंगे, आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में एक कोड डाल देंगे और जैसे ही वो कोड होगा क्या मतलब वो बता देंगे 2 घंटे के बाद ये अपने आप ऑपरेट हो जाएगा। जैसे बॉम्ब होते हैं कि हाँ इतने घंटे के बाद उसमें टाइमर लगा होता है, तो लॉजिक बॉम्ब है। बेसिकली टाइम डाल देंगे, कंडीशंस डाल देंगे कि ये कंडीशंस अगर मैट हो गई तो ये जो है आपका स्टार्ट हो जाएगा, ये जो इसके अंदर सॉफ्टवेयर है ये शुरू हो जाएगा और आपके कंप्यूटर को हार्म पहुंचाएगा। ये एक लॉजिक बॉम्ब एक ऑपरेटिंग सिस्टम या सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन में डाला जाता है। कोड का टुकड़ा है जो एक निश्चित समय के बाद एक दुर्भावनापूर्ण कार्य को लागू करता है और विशिष्ट शर्तों को पूरा करता है। बस लॉजिक है तो समझो कि जैसे ही कंडीशंस जो जो स्पेसिफाई करी होंगी वो मिल जाएंगी, कंडीशंस पूरी हो जाएंगी, ये काम करना शुरू कर देगा। Next is ransomware. Ransom का मतलब क्या होता है पता है ना, रिश्वत। तो बेसिकली क्या है, ये कंप्यूटर को बाहर के इंटरनेट से खत्म कर देगा और फिर आपसे पैसे मांगेगा कि हमको पैसे दो, तभी आप अपने जो आपकी खुद की इंफॉर्मेशन आपको तभी मिलेगी अगर आप हमें पैसे दोगे। तो ये है ransomware. It blocks the user to access their own data. ये उपयोगकर्ता को अपने स्वयं के डेटा तक पहुंचने से रोकता है और उसके बाद उसे ऑनलाइन प्रकाशित करने की धमकी देता है और उसके बदले फिरौती की मांग करता है। तो it is ransomware. Next is hacking, hacker and cracker. Basically hacking कैसे होती है, हैकर क्या होते हैं और क्रैकर्स क्या होते हैं। देखो ये वाला जो टॉपिक है ना, ये हैकर्स वाला है, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। हम फटाफट से इसको कंप्लीट करने वाले हैं और ये लास्ट टॉपिक है, इसके बाद सिर्फ आपके एमसीक्यूज बचेंगे। हैकिंग की बात करते हैं। In computer networking, hacking is any technical effort to manipulate the normal behaviour of network connections and connected systems. मतलब क्या है हैकिंग का मतलब है किसी भी तरीके से अगर आप पूरे नेटवर्क में, जो नेटवर्क है, नेटवर्क में होने वाले कंप्यूटर हैं, जो सिस्टम्स हैं, आप कुछ भी गलत करना चाह रहे हो तो उसको आप नेटवर्क हैकिंग बोलते हो। कोई इंफॉर्मेशन आप इलीगल तरीके से, लीगल तरीके से अगर आपको इंफॉर्मेशन चाहिए जिसके लिए आपके पास एक्सेसिबिलिटी नहीं है, तो उस चीज को आप हैकिंग बोलते हो। A hacker is any person engaged in hacking. Hacker कौन होता है? जो हैकिंग करता है वो हैकर है, तो बहुत आसान है। Malicious attacks on computer networks are officially known as cracking. जब किसी कंप्यूटर नेटवर्क पे अटैक होते हैं उसको क्रैकिंग बोलते हैं। हैकिंग का मतलब जब इल इंटेंशन से किसी नेटवर्क पे अटैक होते हैं उसको हैकिंग बोलते हैं। जो अटैक करता है उसको बोलते हैं हम लोग हैकर, और जो ये मेन जो इंसान करता है उसको हम बोलते हैं क्रैकर। तो ये हो गई आपकी तीनों चीज। Hackers and crackers use their knowledge to find loopholes and vulnerabilities in normally hacking word जब आती है ना तो हम लोग ऑटोमेटिकली नेगेटिव हो जाते हैं, बट हैकिंग बहुत सारी कंपनीज हैकर्स को रुपए देती हैं अपनी खुद की वेबसाइट पे हैकिंग कराने के लिए, so that they can find loopholes, उनको कमियां पता लगे अपनी वेबसाइट पे और वो उसको और स्ट्रॉन्ग बना लें बाहर के हैकर्स के लिए। तो हैकर्स और क्रैकर्स क्या करते हैं, अपने ज्ञान का यूज करते हैं ताकि उसमें खामियां और कमजोरियों का पता लगे, और उसके बाद क्या करते हैं ताकि जो अनऑथराइज्ड इंफॉर्मेशन है उस पर अपना, देखो कई बार तो ऐसा होता है कि कंपनीज दूसरी कंपनियों से भी हैकिंग अटैक्स कराती हैं ताकि उनकी इंफॉर्मेशन लीक हो जाए। तो ये सब चीजें चलती रहती हैं। It is all about hacking and cracking. अब टाइप्स ऑफ हैकिंग, कितने टाइप की हैकिंग होती है? तो दो हैं, एक तो एथिकल जो वैध होती है, लीगल है, और एक है नॉन एथिकल जो अवैध होती है, जो कि इलीगल है। तो एथिकल हैकिंग कौन सी है? जो लीगल है, वेब एप्लीकेशन की हैकिंग है, सिस्टम की, मतलब जो कि आपको परमिशन हो, जो आपको जो कंपनी खुद आपसे हैकिंग कराए, अपने उसमें कराए, या मतलब जो बिल्कुल लीगल है, जिसमें आपका कंटेंट्स जो है, जो आपकी इंटेंशन है वो गलत नहीं है। आपकी इंटेंशन बस इतनी है कि इसमें लूप होल्स पता लग जाए ताकि हम इसको और स्ट्रॉन्ग कर सकें, हम इसकी स्ट्रेंथ बढ़ा सकें। तो अब बात हम करते हैं टाइप्स ऑफ हैकर्स की, जो हैक करते हैं वो कितने टाइप के होते हैं। सबसे पहले है white hackers, white hat hackers. ये एथिकल हैकर्स होते हैं, बेसिकली अपने ज्ञान का यूज करते हैं, अपनी नॉलेज का यूज करते हैं ताकि फ्लॉज, कमियों का पता लग जाए, और इनके इंटेंशंस अच्छे होते हैं। ये सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स होते हैं। जितनी ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो एथिकल या व्हाइट हैट हैकर्स को हायर करती हैं ताकि अपने ही नेटवर्क में कमियों का पता लगा सके और उनको ठीक कर सकें। तो ये है व्हाइट हैट हैकर्स। अगले हैं ब्लैक हैट हैकर्स। ये नॉन एथिकल या क्रैकर्स होते हैं, यानी ये क्या करते हैं, अपनी नॉलेज का यूज करेंगे, कानून को तोड़ेंगे, लॉ को तोड़ेंगे और अब सारी जो सिक्योरिटी है, जो इंफॉर्मेशन है वो बाहर एक्सपोज कर देंगे और बहुत नुकसान करते हैं। बेसिकली इनका जो है वो प्रॉफिट अर्निंग, ये ब्राइबरी, ब्लैकमेल, ये सब करते हैं। तो ये है ब्लैक हैट हैकर्स। और अब इन दोनों का कॉम्बिनेशन, व्हाइट और ब्लैक का कॉम्बिनेशन होता है ग्रे हैट हैकर्स। ये क्या करते हैं, सिस्टम में घुसेंगे और एक्सप्लॉइट भी करेंगे, लेकिन ये मनी के लिए या पॉलिटिकल गेन्स के लिए नहीं करते। ये सिस्टम को मतलब चैलेंज की तरह लेते हैं कि हाँ ठीक है, हमारी अगर हमने इसको हैक कर लिया तो हमारी ही नॉलेज और इंक्रीज होगी, that's it. तो ये होते हैं ग्रे हैट हैकर्स। अगला है फिशिंग। फिशिंग क्या है मैं आपको बताती हूँ। आपने I don't know अगर आपने मूवीज वगैरह देखी हैं तो कई बार क्या है, अब हमारे फोन में ऐसे सॉफ्टवेयर आने लगे हैं कि अगर कोई लड़की भी बात कर रही है तो ऐसा सॉफ्टवेयर है कि सामने वाले को लड़के की आवाज़ सुनाई देगी, मतलब वॉइस मॉड्यूलेशन हो जाएगा। फिशिंग का मतलब है जब कोई अपनी अपीयरेंस चेंज करके आपसे इंफॉर्मेशन लेने की कोशिश करे, उसको फिशिंग बोलते हैं। ये एक गैर कानूनी यानी इलीगल प्रोसेस है जहां पे फेक वेबसाइट्स और ईमेल्स जो बिल्कुल ऐसे दिखते हैं ओरिजिनल है, वो प्रेजेंट किए जाते हैं यूजर के सामने। उसके बाद जैसे आप उस पर लॉगिन करोगे, आप अपना पर्सनल डेटा डालोगे, आईडी पासवर्ड्स डालोगे और बैंकिंग क्रेडिट कार्ड, जैसे आपने देखा होगा बहुत सारे ऐड आते हैं ऑनलाइन वेबसाइट्स के, बहुत सारी फ्रॉड्स भी होती हैं, आपने नाम नहीं सुन रखा होगा, वो क्या है, वो आपकी फिशिंग ही है, क्योंकि वो अपने आप को रिप्रेजेंट ऐसे करती है बिल्कुल ओरिजिनल, लेकिन जब आप पेमेंट कर दोगे उसके बाद आपका ऑर्डर भी नहीं आएगा, क्योंकि वो फिशिंग का ही एक पार्ट है, आपकी डिटेल्स वहां तक चली गई हैं। वो ओरिजिनल चीजों का लोगो यूज कर सकती हैं, ताकि रियल से आप उन्हें नहीं पहचान पाओ। इसके अलावा phishing attempts through phone calls और text message are also common these days. जैसे आपने सुना होगा बहुत सारे फोन पे व्हाट्सएप पे मैसेज आते हैं कि केबीसी की साइट से आपने इतने रुपए जीत लिए, वो फिशिंग है। ओरिजिनल मैसेज की तरह दिखते हैं but they are not original at all, वो फिशिंग के अंडर आता है। Next is packet sniffing. Packet sniffing का मतलब क्या है? एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक डेटा जा रहा था पैकेट्स की फॉर्म में, ठीक है, कुछ नहीं करना, बीच में से कुछ पैकेट्स अगर उठा लिए, बीच में से कुछ पैकेट्स की स्मगलिंग हो गई, बीच में से कुछ पैकेट्स किसी ने चोरी कर ली, उसको पैकेट स्निफिंग बोलते हैं। It is the act of capturing packets of data flowing across a computer network. इसका मतलब क्या है कि कंप्यूटर नेटवर्क में जो प्रवाह होने वाला डेटा के पैकेट हैं उनको कैप्चर कर लेते हैं। जो सॉफ्टवेयर या जो डिवाइस से हम पैकेट्स उठाते हैं उसको बोलते हैं डिवाइस, वो पैकेट स्निफर, पैकेट को स्निफ करने वाला, तो पैकेट स्निफर कहा जाता है। Next is spoofing. Spoofing क्या है आप ये समझो, a spoofing attack is when an attacker or malicious program successfully acts on another person's behalf by impersonating data. देखो नॉर्मली ऐसा होता है कि जब आपको एक आईपी एड्रेस दे दिया, वो बिल्कुल ओरिजिनल डेटा की तरह लग रहा है, तो जब वो सक्सेसफुल हो जाए, आप क्लिक कर लो, सब कुछ हो जाए, तो उसको बोलते हैं हम स्पूफिंग। स्पूफिंग हमला तब होता है जब एक हमलावर या दुर्भावनापूर्ण प्रोग्राम डेटा का प्रतिरूपण करके किसी अन्य व्यक्ति की ओर से सफलतापूर्वक कार्य करता है, यानी वो कुछ और बन के कुछ किसी और को इम्पर्सोनेट करके आपको अटैक करने की कोशिश करेगा। स्पूफिंग हमलों के कुछ सामान्य प्रकारों में एआरपी स्पूफिंग, ये एआरपी स्पूफिंग है, डीएनएस, आईपी, ये सारे स्पूफिंग होते हैं। ये नेटवर्क, स्प्रेड मालवेयर और कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन और डेटा को लीक करने के लिए हम यूज करते हैं। तो स्पूफिंग क्या है? जब आप कुछ और बन के अटैक करो, अटैक तो आप करोगे करोगे, लेकिन आप अपनी रियल आइडेंटिटी ना दिखा के कोई और बन के, और कोई और का मतलब ये नहीं कि रियल यानी ओरिजिनल प्रोडक्ट्स, जैसे मैंने बोला इससे पहले जो हमने किया था पैकेट स्निफिंग, इससे पहले फिशिंग, इस फिशिंग में क्या हो रहा था कि वो ओरिजिनल लोगोज भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, या इस तरह ये सब जो थे वो ओरिजिनल लोगो यूज कर सकते थे आपको पागल बनाने के लिए। स्पूफिंग में ऐसा नहीं है, स्पूफिंग का मतलब ये है कि इसमें ओरिजिनल लोगो यूज करो या नहीं करो, पर वो किसी और को इम्पर्सोनेट कर रहे हैं, वो अपनी आइडेंटिटी छुपा रहे हैं, तो उसको हम बोलते हैं स्पूफिंग। नेक्स्ट है स्नूपिंग। स्पूफिंग और स्नूपिंग में प्लीज कंफ्यूज मत होना। स्नूप को याद रखो स्नीपर या स्नाइपर से। आपने देखा होगा फोन में गेम भी आता है स्नाइपर, जो वो शॉट करने का काम करता है, शूट करने का काम करता है छत पे है कि अगर नहीं खेला आप तो अभी खेलना भी मत, एग्जाम आ रहा है, लेकिन मैं बस एक बात बता रही हूँ, स्नाइपर गेम आता है ना, स्नाइपर का मतलब है छुप के शूट करना, ठीक है।
वहां से याद रखो स्नूपिंग। स्नूपिंग में क्या होता है, सीक्रेटली सारी कॉन्वर्सेशन कोई सुन रहा होता है। कॉन्वर्सेशन का मतलब जरूरी नहीं है बातचीत वाली कॉन्वर्सेशन, जो भी आपकी किसी भी कम्युनिकेशन हो रही है उसको कोई ना कोई सुन रहा होता है। जैसे आपने एक वेबसाइट में लॉगिन किया जहां एनक्रिप्शन नहीं है, एनक्रिप्शन का मतलब डेटा को कोड में कन्वर्ट नहीं कर रखा, तो आपका यूजर नेम पासवर्ड वो कोई भी आपका उस नेटवर्क पे आपके देख सकता है। जो भी आपने वो आपके और आप वेबसाइट के बीच में जो भी लेना देना हो रहा है, कम्युनिकेशन हो रही है, वो भी कोई भी इंसान देख सकता है। तो इसको हम बोलते हैं snooping. Next is firewall. See firewall में क्या है, ये मतलब आप कह सकते हो हमारे कंप्यूटर सिस्टम के लिए फायदेमंद चीज है। क्यों? इंटरनेट से क्या हुआ, बहुत सारे नेटवर्क्स आ रहे हैं, बहुत सारे ऑथराइज्ड भी हैं जो लीगल हैं, अनऑथराइज्ड भी हैं। तो अगर आप अपने कंप्यूटर सिस्टम में फायरवॉल डाल देते हो तो फायरवॉल क्या करेगी, सिर्फ ऑथराइज्ड वाले को अपने आपके पास आने देगी, अनऑथराइज्ड को वहीं के वहीं रोक देगी और आपके कंप्यूटर को डैमेज नहीं पहुंचेगा। A computer firewall is a software program that prevents unauthorized access to and fro from a private network. Private network जो इंटरनेट से कनेक्टेड है, तो अनऑथराइज्ड नेटवर्क अगर अटैक करने की कोशिश करेगा उसको रोकेगी, हमारे पास से भी इंफॉर्मेशन नहीं जाएगी। इसको हम बोलते हैं फायरवॉल। तो बेसिकली आप कह सकते हो फायर की एक वॉल है जो ना हमें अंदर से बाहर जाने देगी ना बाहर से अंदर आने देगी। It can be implemented in software, hardware और बोथ। इसको आप हार्डवेयर में भी डाल सकते हो, सॉफ्टवेयर में भी डाल सकते हो और दोनों फॉर्म में डाल सकते हो। Next is authentication. Authentication का मतलब है कि वेरीफाई करना आपकी आईडी और आपका पासवर्ड। आपने जो आईडी डाली है, आपका पासवर्ड वो आपका यूनिक होगा, किसी और का सेम आईडी पासवर्ड नहीं हो सकता। तो वो होता है authentication. Next is authorization. Authorization का मतलब है अथॉरिटी, परमिशन आप क्या दे रहे हो। To verify permission, rights, authority assign to a particular user to perform some task. देखो ऑथेंटिकेशन का मतलब है आपका <clears throat> आप हो कौन, बेसिकली आपका यूजर नेम क्या है, आपका पासवर्ड क्या है, वर्सेस आपका जो ऑथराइजेशन का मतलब है कि कौन कौन सी परमिशन आप उसको दे रहे हो। तो ये है ऑथेंटिकेशन एंड ऑथराइजेशन। तो यहाँ पे आपके सारे टॉपिक्स कंप्लीट होते हैं। अब हम बात करते हैं फटाफट से एमसीक्यूज की। सबसे पहला, dash serves as an entry and exit point. Entry और एग्जिट का काम कौन कर रहा था? गेटवे। जब मैंने आपको बताया था आपको एक स्टेट से दूसरे स्टेट पे जाना है। As all data coming in or going out of a network must pass through it in order to use routing paths. Next, in a completely connected network, how many lines are required for connecting 6 nodes? अगर completely connected network है तो 6 नोड्स को आप सबसे जोड़ने के लिए कितने वायर्स यूज होंगे? तो आपके यूज होंगे 15। ये मैं आपको सॉल्व भी करके दिखा चुकी हूँ। Dash is a passage to connect two networks that may work on two different networking models. दो अलग अलग नेटवर्क्स हैं, उनको जोड़ना है तो आप क्या यूज करोगे? आपको मैंने बताया भी था, अब तो दो अलग अलग स्टेट्स हो गई ना, तो यहाँ पे आ गया आपका गेटवे। लेकिन एक बहुत बड़ा नेटवर्क था, इसके अंदर कुछ सिमिलर नेटवर्क्स थे, इनको आपस में जोड़ने के लिए आप क्या यूज करोगे? ब्रिज। ब्रिज में एक जैसे नेटवर्क्स को आपस में जोड़ रहे थे, तो आंसर आ गया gateway. <clears throat> Dash are rules that exist at several levels at in a telecommunication connection. Basically rules को हम क्या बोलते हैं? प्रोटोकॉल्स बोलते हैं, मैं आपको बता चुकी हूँ। तो protocols is the correct answer. That dash is a networking device that filters network traffic. कौन सी डिवाइस है जो नेटवर्क का जो ट्रैफिक है उसको फिल्टर करेगी? While connecting multiple computers और कम्युनिकेटिंग डिवाइस। बहुत सारे देखो आपने सबसे पहले पढ़ा था हब। हब क्या कर रहा था? सब जगह सब कुछ भेज रहा था, सब डिवाइसेस में भेज रहा था, वहां ट्रैफिक हो रहा था। उसका अपडेटेड वर्जन आया स्विच। स्विच ने क्या करना शुरू करा? फिल्टर करना शुरू करा। उसको ये पता लगना शुरू हो गया आपके ये डिवाइस को सिर्फ यहां तक जाना है, इस डेटा को वो सिर्फ उसको भेज रहा था। तो फिल्टर करने का काम किसने किया? ट्रैफिक को, switch. Dash is a type of dedicated file storage device that provides LAN users with centralized consolidated disk storage through a standard Ethernet connection. इनमें से वो ये बोल रहे हैं आपसे कि कौन सी डिवाइस ऐसी है जो LAN users को एक सेंट्रलाइज्ड कंसोलिडेटेड डिस्क स्टोरेज देती है, यानी जहां पे वो सब कुछ स्टोर करा सकते हैं। ये थोड़ा लर्न करने वाला है। It is called network attached storage. जब किसी नेटवर्क में एक जगह स्टोरेज करना हो सब कुछ, आप यूज करते हो network attached storage. Dash records everything you type on your PC in order to obtain. देखो रिकॉर्ड्स एवरीथिंग, तो बेसिकली ये है क्या, आपको मैं पता हो तो ये आपकी की स्ट्रोक्स को रिकॉर्ड करता है, और की से याद रखोगे की लॉगर्स। तो इनके ना कीवर्ड्स याद कर लो, कीवर्ड्स याद कर लोगे तो आपको आराम से पता लग जाएगा। Crypto locker is a form of which of the following. Crypto locker किसका फॉर्म है? क्रिप्टो लॉकर फॉर्म, देखो आपकी कुछ इन्फॉर्मेशन है, आपको उसी से उसको यूज करने से रोक रहा है। क्रिप्टो लॉकर क्या करता है? आपकी खुद की इन्फॉर्मेशन आप एक्सेस नहीं कर सकते, आपसे रुपए मांगता है, आपसे ब्राइबरी मांगता है, रेंसम मांगता है, तो उसको हम बोलते हैं ransomware. In which of the following modes of data transmission can the data flow in both directions but in only one direction at a time? यानी बाई डायरेक्शनल है लेकिन एक टाइम पे एक, जैसे वाईफाई में काम, उसमें वॉकी टॉकी में काम हो रहा था, तो हम उसको क्या बोल रहे थे? Half duplex. तो half duplex is the correct answer. In which of the following modes of data transmission can the data flow in both directions simultaneously? दोनों डायरेक्शन और simultaneously, full duplex.
Which of the following is a small piece of software that uses computer networks and security holes to replicate itself? Computer के नेटवर्क और सिक्योरिटी होल को यूज करेगा अपने आप को रेप्लिकेट करने के लिए। देखो अगर कोई एग्जीक्यूटेबल फाइल से अटैच करेगा तो वो वायरस है, क्योंकि दो ही जने अपने आप को रेप्लिकेट कर रहे थे, वायरस और वॉर्म। वायरस तो फाइल से अटैच करेगा, वॉर्म किससे अटैच नहीं करेगा, वो सिस्टम की कमी ढूंढेगा और तब अपने आप को रेप्लिकेट करेगा। तो यहाँ पे आंसर हो गया आपका वॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा ये रिपीट नहीं, dash is a computer program which can self replicate. कौन सा प्रोग्राम है जो अपने आप को रिपीट करेगा? तो यहाँ से आपके पास दो ऑप्शंस आए, या तो वायरस या तो worm. Propagate over the network with or without human intervention, चाहे उसे हमारी जरूरत है या नहीं है फर्क ही नहीं पड़ता, हमारी मदद से भी वो अपने आप को रेप्लिकेट कर सकता है, बिना हमारी मदद से भी रेप्लिकेट कर सकता है। देखो वायरस को तो हमारी मदद चाहिए ही होगी, जब तक हम फाइल पे क्लिक नहीं करेंगे तब तक वो रेप्लिकेट नहीं होगा। तो ऑटोमेटिकली क्या आंसर आ गया इसका भी, इसका आंसर आ गया worm. Which of the following ports is used to connect a computer to a wired network? Wired network, अगर वायर्ड नेटवर्क से कनेक्ट करना हो तो हम क्या दिखाते हैं, ईथरनेट पोर्ट दिखाते हैं। तो ethernet port is the correct answer. A device or program that enables a computer to transmit data over telephone or cable lines. कौन सा डिवाइस है जो टेलीफोन लाइंस में डेटा जा सकता है जिससे? मॉडम ऑब्वियसली, क्योंकि मॉडम ही है जो एनालॉग को डिजिटल और डिजिटल से एनालॉग में कन्वर्ट कर सकता है। तो गाइज ये था आज का सेशन, ये थी आज की क्लास। मैं उम्मीद करती हूँ आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। इसी के साथ हम मिलते हैं अगली क्लासेस में। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली बार, तब तक के लिए good bye and have a good day.